नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आपको बता दें कि जिस तरह से किसान आंदोलन चल रहा था, ऐसे में दोस्तों एक आपके नेता हैं। जी हाँ, आम आदमी जो पार्टी है उनके नेता थे और वो दोस्तों गृह मंत्री अमित शाह के घर पर गए थे धरना करने के लिए। लेकिन उनके साथ एक ऐसी घटना हुई कि उनके ऊपर दोस्तों ये घटना पूरी तरह से भारी पड़ गई। जी हाँ, आपको बता दें आम आदमी पार्टी और भाजपा के बीच के विवाद से एक बार फिर दिल्ली की राजनीति गर्मा चुकी है। उपराज्यपाल अनिल बैजल और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के आवास के बाहर धरना देने जा रहे आदमी पार्टी के विधायक ऋतुराज को रविवार को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। आपका आरोप है कि अमित शाह उनकी आवाज को दबाना चाहते हैं। आम आदमी पार्टी के विधायक राघव चड्ढा ने गृह मंत्री अमित शाह के आवास के बाहर प्रदर्शन करने की इजाजत मांगी थी, जिसे दिल्ली पुलिस ने खारिज कर दिया। दरअसल मुख्यमंत्री आवास पर गत 7 नवंबर से धरना दे रहे भाजपा शासित तीनों नगर निगमों के महापौरों के जवाब में आम आदमी पार्टी यानी कि आप भी धरना शुरू करने जा रही थी। पार्टी की योजना के अनुसार एक तरफ उपराज्यपाल निवास पर धरना होगा तो दूसरी ओर केंद्रीय गृह मंत्री के आवास के बाहर धरना दिया जाएगा। लेकिन इससे पहले आप विधायकों को हिरासत में ले लिया गया है। आप भारतीय जनता पार्टी शासित उत्तरी दिल्ली नगर निगम में हुई ढाई हजार करोड़ रुपए के भ्रष्टाचार की केंद्रीय जांच ब्यूरो से जांच कराने और दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की मांग कर रही है। विधायक सुशील आतिशी ने कहा था कि सीबीआई जांच की मांग को लेकर पार्टी के विधायक और पार्षद दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मिलेंगे। लेकिन दोस्तों फाइनली अब देखा जा रहा है कि आपके विधायकों पर पूरी तरह से गृह मंत्री का जवाब भारी पड़ा है और इससे दोस्तों आने वाले दिनों में कहीं ना कहीं आम आदमी की पार्टी जो है जो उस पर भी बहुत बुरा असर पड़ेगा, क्योंकि इस तरह से एमएलए का गिरफ्तार हो जाना निश्चित ही ये अरविंद केजरीवाल के लिए भी एक चिंता का विषय है। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।